श्री सिद्ध गणेश मंदिर मध्य प्रदेश के जबलपुर में गणेश जी का एक ऐसा मंदिर है जहां लोग धार्मिक अनुष्ठानों के साथ अर्जी भी लगाते हैं, क्योंकि ऐसा करने पर लोगों की मुराद पूरी होती है। यही कारण है कि गणेश उत्सव के दौरान यहां बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं। जबलपुर के ग्वारीघाट क्षेत्र में स्थित है श्री सिद्ध गणेश का मंदिर। कहा जाता है कि यहाँ जो भी मुराद लेकर लोग आते हैं और नारियल के साथ अर्जी लगाते हैं तो उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। जो श्रद्धालु यहाँ अर्जी लगाते हैं उनका ब्यौरा भी मंदिर प्रबंध समिति द्वारा रखा जाता है। हर अर्जी में दर्ज नाम, पता और मोबाइल नंबर भी रजिस्टर में दर्ज किए जाते हैं। मंदिर प्रबंध समिति से जुड़े लोगों का दावा है कि यहाँ अब तक एक लाख अस्सी हजार से ज्यादा लोग अर्जी लगा चुके हैं और उनमें से साठ हजार से ज्यादा लोगों की मनोकामना भी पूरी हो चुकी है। इस मंदिर के निर्माण की भी कहानी है। बताया जाता है कि जब मंदिर निर्माण की तैयारी चल रही थी तब मंदिर में भूमि तल से पाँच से छह फीट ऊपर उठाकर बनाने का निर्णय लिया गया, पर जब मंदिर निर्माण के लिए खुदाई शुरू हुई तो चार फुट नीचे भगवान गणेश की लगभग ढाई फुट ऊंची प्रतिमा मिली। बाद में इसी प्रतिमा को स्थापित किया गया। मंदिर के व्यवस्थापक रामानुज तिवारी की माने तो मंदिर निर्माण के समय ही कई बाधाएं आई थीं, मगर इस मंदिर का निर्माण हुआ है। मंदिर निर्माण के लिए अर्जी लगाई गई थी। यही कारण है कि तब से यह मंदिर अर्जी वाले गणेश मंदिर के नाम से जाना जाता है। यहाँ अर्जी लगाने वाले नारियल के साथ आते हैं। अर्जी रजिस्टर में दर्ज की जाती है। मंदिर से जुड़े लोग बताते हैं कि यहाँ अर्जी लगाने वालों का ब्यौरा दर्ज करने के लिए पचास से ज्यादा रजिस्टर हैं। इस मंदिर में गणेशोत्सव के दौरान चतुर्थी से लेकर अनंत चौदस तक विशेष पूजन अनुष्ठान का दौर चलता है। इसके साथ ही दस दिनों तक भगवान का अलग अलग श्रृंगार किया जाता है।